नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से मेरे YouTube channel rare facts में। दोस्तों, आज की वीडियो में हम डॉलर और रुपए के वैल्यू के बारे में बात करेंगे। आपने बहुत सुना होगा कि डॉलर बढ़ रहा है और रुपया लगातार गिर रहा है, और आजकल तो आप ये भी सुन रहे होंगे कि रुपया गिर नहीं रहा है बल्कि डॉलर बढ़ रहा है। तो मैं आज आपको बताऊंगा कि जब भी पैसा गिरता है तो भारत में आम आदमी पर इसका क्या असर होता है। साथ ही ये भी जानेंगे कि किस तरह से डॉलर और रुपए की वैल्यू लोगों को प्रभावित करती है। वैसे भारत भी काफी चीजें विदेश में निवेश करता है, लेकिन भारत का आयात भारत के निवेश से ज्यादा है, यानी हम सामान बेचते कम हैं जबकि खरीदते ज्यादा हैं। ऐसे में हमारे पास डॉलर आता कम है और जाता ज्यादा है, यानी भारत में अरबों का माल डॉलर की कीमत के आधार पर खरीदा जाता है। इस वजह से भारत को डॉलर के एवज में ज्यादा देने होते हैं। अब जितना ज्यादा डॉलर की वैल्यू होगी उतनी ही ज्यादा कीमत भारत को आयात सामान के लिए चुकानी होगी। दोस्तों, दुनिया में करीब 80% व्यापार डॉलर में होता है। हर सामान के बनने में डॉलर का इस्तेमाल होता है, डायरेक्ट नहीं तो इनडायरेक्ट रूप से डॉलर का इस्तेमाल जरूर होता है। किसी न किसी सामान की प्रोसेस वो आइटम, उस प्रोसेस में वो आइटम इस्तेमाल होता है जो विदेश से आता है। इसका मतलब है कि उसके लिए ट्रेड डॉलर में ही किया होगा। सीधे शब्दों में कहें तो आपके काम में आने वाले अधिकतर सामान का संबंध डॉलर से है और उससे बनने तक ट्रेड डॉलर में ही हो रखा होता है। ऐसे में अगर सामान पर डॉलर और भारतीय करेंसी की वैल्यू से असर पड़ता है तो हर व्यक्ति पर भी इससे, इसका असर पड़ता ही है। अगर डॉलर की वैल्यू ज्यादा है तो हमारे लिए सामान की कीमत ज्यादा हो जाती है। अब अगर हम असर की बात करें तो ये साफ है कि जब भारत का खर्चा ज्यादा हो रहा है तो भारत के लिए यह गलत संकेत है, जिसका असर हर वर्ग पर पड़ता है। इसके साथ ही जो व्यापार आयात पर ज्यादा निर्भर करते हैं उन व्यापार से जुड़े सामान भी डॉलर की कीमत बढ़ने पर बढ़ जाते हैं। लेकिन भारत में अधिकतर सामान आयात से जुड़ी चीजें शामिल है, जिसमें कीमतें भी लगातार बढ़ रही है और इसका असर हर समय हर दिन आम आदमी पर पड़ रहा है। तो दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको समझ में भी आई होगी, पसंद भी आई होगी। वीडियो पसंद आती है तो इसे लाइक कीजिए, ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए और चैनल पसंद आता है तो इसको सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं दोस्तों एक दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।